Shree Shivay Namastubhyam. हर हर महादेव। आप सबको पता है 22 जनवरी को है सोमवार प्रदोष एवं भगवान राम लल्ला के प्राण प्रतिष्ठा का बहुत ही विशेष सा, बहुत ही सुंदर सा दिन। आपको करना मात्र है एक उपाय जो कि आपकी मनोकामना बहुत दिनों से अधूरी है, पूरी नहीं हो पा रही है, तो इस उपाय को करेंगे। पूज्य गुरु जी की कथा से सुनकर आपको बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश करूंगा। उससे पहले वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर देना। देखो हमें इस उपाय में कौन कौन सी चीजों की जरूरत पड़ेगी। हमें 7 chawal ke Dane और एक बेलपत्र और pila chandan लेना है और महादेव के शिवलिंग पर चढ़ाना है। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अच्छे से समझने की कोशिश करिएगा। देखो स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा chawal ke Dane. हमें 7 chawal ke Dane लेने हैं जो कहीं से भी खंडित ना हो, टूटे हुए ना हो। ठीक है, ले लिया। उसके बाद दूसरा सामान आपको लेना होगा बेलपत्र, जो कहीं से कटा फटा ना हो, बहुत प्यारी सी बेलपत्र हो। ठीक है, ले लिया। और उसके साथ साथ आपको लेना होगा pila chandan, जो कि आपको छोटी सी कटोरी में लेनी होगी और उस कटोरी में थोड़ा सा पानी डालकर उस pila chandan का पेस्ट बना लेना होगा। ठीक है, उसके बाद में इस पीले चंदन को आप देखो, जो बेलपत्र होता है ना, उसमें 3 पत्तियां होती है, एक बड़ी वाली पत्ती और 2 छोटी वाली पत्तियां होती है ना। तो इन दोनों पत्तियों के बीच में एक डंडी होती है, इसी जगह पर आपको पीले चंदन को लगाना होगा। क्या लगाओगे? pila chandan। और इसी पीले चंदन के ऊपर जो आपके पास में 7 chawal ke Dane हैं, उनको आपको इसी पीले चंदन के ऊपर रख देना। ठीक है, रख दिया। उसके बाद इस बेलपत्र को उठाएंगे और उठाने के बाद में पहुंच जाएंगे महादेव के मंदिर में। जैसे ही मंदिर में हम पहुंचते हैं, दर्शन किसके होते हैं? नंदी बाबा के। तो नंदी बाबा के जो राइट साइड होता है, यानी कि जो दाहिना साइड होता है, उसी साइड से होकर के हमको महादेव के शिवलिंग की तरफ जाना होगा। कुछ लोग लेफ्ट साइड से जाते, ऐसा नहीं करना है। आपको राइट साइड से होते हुए आपको महादेव के शिवलिंग के पास जाना है। लेकिन जब आप नंदी बाबा के पास से गुजर रहे हो, उस बेलपत्र को अपने हाथों में लेकर के नंदी बाबा के ही कानों में आपको अपनी मनोकामना मंदिर में घुसने से पहले ही नंदी बाबा को कह देनी है। राइट साइड से जाते समय नंदी बाबा के कान में आपको कामना कह देना है। ठीक है, उसके बाद उसे एक बेलपत्र को उठाएंगे और महादेव के शिवलिंग के पास में पहुंच करके उस बेलपत्र को महादेव के शिवलिंग के ऊपर चढ़ा देनी है। पत्ती का मुख होगा वो होगा आपकी तरफ और डंडी का मुख होगा वो माता अशोक सुंदरी की तरफ। ठीक है, और अपनी कामना, अपनी इच्छा को कहते हुए।
ओम नमः शिवाय बोल करके उस बेलापत्र को समर्पित कर देना। 2 से 3 सोमवार लगातार करके इस उपाय को देख लीजिए। चाहे कितनी भी पुरानी आपकी विश हो, मनोकामना हो, वो उसकी सारी इच्छाएं पूरी जरूर होती है। मैंने तो कोशिश की है अपनी तरफ से बहुत अच्छे से आपको समझाने की। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक जरूर करना। कुछ पूछना हो, समझ में नहीं आया हो तो नीचे कमेंट में पूछ सकते हो। आप जो भी लोग आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Shree Shivay Namastubhyam. हर हर महादेव।